Hello students, how are you? This is Gaurav Bhardwaj here for you. आपका स्वागत है अपने इस चैनल Accounting Guruji में। दोस्तों मुझे पता है काफ़ी सारे स्टूडेंट्स बैंक की प्रिपरेशंस कर रहे हैं। They want to knowledge how to get job in bank, चाहे वो क्लर्क की जॉब हो चाहे वो पीओ की हो। तो ऐसे में आप सबके लिए डेडिकेटेड वीडियोस हमारी आती रहती हैं। आज एक शानदार वीडियो आप सबके लिए लेकर आया हूँ। काफ़ी सारे बच्चों का डिमांड था, कमेंट्स आए कि सर बैंक की जॉब के लिए self study अच्छी रहेगी या coaching लेना। बहुत सारे बच्चे बीकॉम फर्स्ट ईयर में हैं, उनका क्वेश्चन है कि हमें स्टडी कब स्टार्ट करनी चाहिए, कब पढ़ाई करना शुरू करें। बहुत सारे बच्चे सेकंड ईयर में हैं, वो चाह रहे हैं कब स्टडी करें। कुछ बच्चे शायद ये सोच के बैठे हैं कि चलो ग्रेजुएशन कंप्लीट हो जाए उसके बाद हम स्टडी करना स्टार्ट करेंगे, कोचिंग लेना स्टार्ट करेंगे। तो क्या सही है? आज की वीडियो देखने के बाद गारंटेड आपकी बैंक में जॉब लग सकती है। मैं आपको खुद बताना चाहूँगा, मेरे पांच स्टूडेंट्स ऑलरेडी बैंक में जॉब पा चुके हैं जिन्हें मैंने गाइड किया। दोस्तों मुझे तेरह साल हो गए हैं टीचिंग करते करते और अपने स्टूडेंट्स को Career Guidence देते, लेकिन आज तक मैंने किसी से Career Guidence के लिए एक रुपया भी नहीं लिया। मैं चाहता तो कंसल्टेंसी फी, फीस रख सकता था, मैं चाहता तो कोई इस तरह का प्रोजेक्ट चला सकता, लेकिन नहीं, क्योंकि मैं एक गरीब फैमिली से बिलोंग करता हूँ, था मतलब गरीब, और वो मेहनत करके यहाँ तक पहुँचा हूँ। और मुझे भी काफ़ी सारे लोगों ने गाइड किया है अपने समय समय पे, मेरे टीचर्स ने, मेरे आ, कुछ कलीग्स ने जहाँ पे मैं जॉब करता था, या जब मैं स्टूडेंट था तो मेरे कुछ सीनियर स्टूडेंट ने। तो वो चीज़ें मुझे रियलाइज़ होती हैं कि हमारे बहुत बच्चे ऐसे हैं जिन्हें सही टाइम पे सही गाइडेंस की ज़रूरत है। अगर मिल जाए तो उनके सितारे बुलंद हो सकते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें, press the bell icon for this kind of amazing information. आज बात करते हैं कि क्या बैंक की जॉब के लिए self study जरूरी है या कोचिंग जरूरी है। अब सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा Bank Exam के लिए कौन सा सब्जेक्ट जरूरी होता है। Bank Exam के लिए मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश और आपका करंट अफेयर्स, ये चार सब्जेक्ट जरूरी होते हैं। बाकी छोटे मोटे सब्जेक्ट जैसे कंप्यूटर नॉलेज होगी वो आप एक दिन में या दो दिन में भी पढ़ सकते हो self study से कैसे भी, ठीक है। या फिर मान लीजिए थोड़ा सा आपका साइंस वाइंस का कोई डाटा हो गया या बैंक की कोई इन्फॉर्मेशन होगी जो आपको मेंस एग्जाम्स के लिए होती है, जो कभी ले सकते हो। लेकिन जो ये चार मेजर सब्जेक्ट हैं वो कौन कौन से हैं मैंने आपको भी बताए। वो चाहे आपका इंग्लिश हो, ठीक है जी, वो चाहे आपका मैथ्स हो जिसे आप क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड कह देते हो, ठीक है ना, चाहे आपका रीजनिंग हो, ठीक है जी, और और आपका, जी हाँ, ये वाला रीजनिंग नहीं, ये वाला रीजनिंग, हाँ, चाहे आपका रीजनिंग हो और चाहे आपका इंग्लिश हो, ठीक है, इंग्लिश नहीं, करंट अफेयर्स यानी कि सी ए। दोस्तों इन चारों सब्जेक्ट्स में आप अगर प्रैक्टिकली मैं आपको बता रहा हूँ, कोई भी स्टूडेंट ऐसा नहीं होगा जो इन चारों में परफेक्ट होगा। अगर कोई है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताना। कोई की किसी बच्चे का अगर थ्योरेटिकल सब्जेक्ट अच्छा होता है तो किसी का प्रैक्टिकल अच्छा होता है। जो मैथ्स में अच्छा वो हिस्ट्री में जीरो, जो हिस्ट्री में अच्छा वो मैथ में जीरो। ये मैंने एक्सपीरियंस किया है अपनी टीचिंग लाइफ में कि भाई अगर आप इंग्लिश में अच्छे हो तो आपका मैथ थोड़ा सा वीक होगा, अगर आप रीजनिंग में अच्छे हो तो आप मैथ में भी अच्छे होंगे, क्योंकि ये दोनों प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है और ये दोनों जो सब्जेक्ट है ये है लर्निंग के, नॉलेज के, जिससे कि आपको नॉलेज आती हो, और ये सब प्रैक्टिस, ये दोनों है प्रैक्टिस के। अब ऐसे में कोई ना कोई बच्चा किसी ना किसी सब्जेक्ट में वीक होगा। अब बच्चे गलती क्या करते हैं पहले मैं वो आपको बताता हूँ। किसी ने कहा बैंक की जॉब तभी लगेगी जब कोचिंग लोगे, किसी ने कहा बैंक की जॉब तभी लगेगी जब आठ आठ घंटे पढ़ोगे। दोनों में से कुछ भी सच नहीं है। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, फेमस कोचिंग सेंटर ढूंढते हैं, जैसे महिंद्रा एंड महिंद्रा हो गया, या अड्डा टू फोर सेवन हो गया, या वेदांतु हो गया, या आपका अनअकैडमी हो गया, कोई भी हो सकता है। मैं पर्टिकुलर किसी की बुराई नहीं करूँगा, किसी को अच्छा नहीं बताऊँगा। मैं कहता हूँ ये जो कोचिंग की बात है, कोचिंग में सोचते हो कि वहाँ जाके हमें कोई ऐसी घूटी मिल जाएगी जिससे कि हम एग्ज़ाम क्रैक कर लेंगे। जितने बच्चे कोचिंग लेते हैं क्या सारे के सारे बैंक में जॉब पाते हैं? बिल्कुल नहीं। वहाँ पे भी आपको ही पढ़ना पड़ेगा, पहली बात। नंबर दो, कोचिंग में फ़ायदा क्या होता है पहले वो समझ लो। हम मैथ्स पढ़ रहे हैं, हमने कोई सम सोल्व किया, मान लीजिए कोई क्वेश्चन है, आपने सोल्व किया चार से पाँच मिनट में। आप वहाँ कोचिंग में जाओगे, वहाँ पे आपको शॉर्ट ट्रिक बताई जाएगी जिससे आप इसे एक से दो मिनट में आप क्रैक कर लोगे, ठीक है। वहाँ पे आपको याद करने की कुछ ट्रिक बताई जाएंगी। आपको पता है ना ट्रिक क्या होती है? आप उन्होंने एक ग्राफ बनाया जिसमें आपको ट्रिक बता दी, आपको उससे बीस से तीस क्वेश्चन याद हो गए इमीडिएटली। क्या बचा? टाइम बचा। एग्जाम में बहुत बार हम एग्जाम दे के आते हैं और ये कहते हैं यार मुझे सब कुछ आता था, बस टाइम की कमी थी, मेरा रह गया, टाइम होता तो मैं क्रैक कर लेता। दोस्तों यही तो वजह है, दो घंटे का या जो डेढ़ घंटे का नाइन्टी मिनट्स का जो एग्ज़ाम होता है उसमें हमें सब कुछ करके आना होता है, चाहे आपका रेलवे का एग्ज़ाम हो चाहे बैंक का हो। और ख़ासकर सीबीटी कंप्यूटर में जब वो टाइमिंग चलती रहती है ना, तो दिल की धड़कनें भी बढ़ती रहती हैं। ऐसे में मैं आप सबको प्योर टिप्स देता हूँ। मैं ये नहीं कहूँगा Self Study करो, मैं ये नहीं कहूँगा कोचिंग लो, मैं ये कहूँगा आप इन चारों सब्जेक्ट्स में से मेज़र करो कि आप किस सब्जेक्ट में सबसे ज़्यादा वीक हो। सारे सब्जेक्ट्स की कोचिंग मत लो, पहले कॉन्फिडेंस खुद से बनाओ। बीकॉम फर्स्ट ईयर में हो, बीए में हो, बीएससी में हो, जैसे ही फर्स्ट ईयर कंप्लीट होता है, क्योंकि जॉब लगेगी ग्रेजुएशन के बाद, फर्स्ट ईयर कंप्लीट होता है उसके बाद आप Self Study स्टार्ट कर दो। मान लीजिए आप इंग्लिश में अच्छे हैं तो इंग्लिश की Self Study स्टार्ट कर दो, मैथ्स में अच्छे हैं मैथ्स की स्टार्ट कर दो। करते करते आपको फिर उसके बाद जिस सब्जेक्ट में आप बहुत ज़्यादा वीक हो, जिसका आपको अल्फ़ाबेट ही नहीं पता, या मैथ में बहुत बच्चे कमज़ोर होते हैं, कुछ इंग्लिश में कमज़ोर होते हैं, उस सब्जेक्ट की सेपरेट कोचिंग लो।
उससे क्या होगा, वो सब्जेक्ट आपका स्ट्रॉन्ग होगा। बाकी जो आप इस Self Study से कर रहे हो वो भी आपका स्ट्रॉन्ग होगा। ठीक है, एक बात, जो बच्चे का लगता है कि नहीं सर मुझे तो किसी सब्जेक्ट में कॉन्फिडेंस नहीं है, वो कोचिंग ले सकता है। लेकिन कोचिंग जहाँ भी लो वहाँ पे आपको ट्रिक्स मिलनी चाहिए, सीखने को मिलना चाहिए। ये नहीं कि आपका टाइम पास हो रहा है, सीखने को मिलना चाहिए। और कोचिंग लेने का जो सही टाइम होता है वो होता है सेकंड ईयर के मिड में। जो आप ग्रेजुएशन करते हो तो ग्रेजुएशन के सेकंड ईयर के मिड में कोचिंग लो, एक साल की कोचिंग लो, उसके बाद Self Study करो, रिविजन करो, एग्ज़ाम तुरंत ग्रेजुएशन होते ही आप क्रैक कर सकते हो। तो क्या समझ में आया आपको कि Self Study इसलिए ज़रूरी है क्योंकि उससे हमारा कॉन्फिडेंस अप होता है। जब हम कोचिंग में जाते हैं, कोचिंग में जाते हैं तो वहाँ हम ब्रिलियंट स्टूडेंट देखते हैं अपने से, हमारा कॉन्फिडेंस डाउन होता है, यार ये तो मेरे से बढ़िया पढ़ने में, मैं तो नहीं निकाल पाऊँगा, इसका नहीं निकला बता, दो बार एग्ज़ाम दे दी इसने तो ये भी फेल हो गया, मेरा क्या होगा। Self Study से कॉन्फिडेंस आता है, नहीं मैं कर सकता हूँ। यूट्यूब से पढ़ो, कुछ बुक्स लाओ मार्केट से, बेस्ट बुक के ऊपर मैंने एक वीडियो बनाई थी, हमारी प्लेलिस्ट देख लेना, वहाँ मिल जाएगी। तो क्या समझ में आया? पूरी कोचिंग ज्वाइन करने से पहले अपने आप से पूछो तुम किस सब्जेक्ट में अच्छे हो, उस सब्जेक्ट की Self Study स्टार्ट करो। जिस सब्जेक्ट में आप बहुत वीक हो उसका पर्टिकुलर सेपरेट कोचिंग लो, उसके बाद आप अच्छे हो, और जब सारी स्टडी हो जाए तो रिवीजन के लिए कोई कोचिंग ले सकते हो। आफ्टर डैट आपको एग्ज़ाम क्रैक करना है। अगर आपको ज़्यादा डिफरेंस आता है पास पासिंग मार्क्स से, आपको लगता है बहुत कमी है, तो कोचिंग ले सकते हो। अगर आपको नहीं लगता तो आप Self Study जॉब निकाल सकते हो Bank Exam की। बहुत सारे बच्चे अफोर्ड नहीं कर पाते, बीस हज़ार फीस है कोचिंग की, तीस हज़ार फीस है, उनके लिए Self Study बेस्ट है। और उसके लिए आपको ये ध्यान रखना, बस जब बुक लोगे ना मार्केट से तो हर एक की अलग अलग बुक लेना, ये नहीं कि एक बुक लिया है बैंक की उसमें सारे सब्जेक्ट, हर एक सब्जेक्ट की अलग अलग बुक लो, स्टडी करो, मल्टीपल बुक लो, नोट्स बनाओ सेल्फ, दूसरे नोट्स लो, जितना आप लिखोगे उतना ज़्यादा समझ में आएगा। अच्छी लगी है वीडियो तो लाइक करना, इस तरह की और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना, और किस टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए जरूर से बताना।